दोस्तों Android Q बहुत ही जल्दी मार्केट में रिलीज होने वाला है, ये Android ten होगा और आप क्या features एक्सपेक्ट कर सकते हैं इससे, ये कब तक रिलीज होने वाला है, इन सब के बारे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। तो बने रहिए इस वीडियो के अंत तक मेरे साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चंद्रेश, आप देख रहे हैं geekacharya और आज बात करेंगे Android Q के बारे में। तो दोस्तों Android Q का फर्स्ट डेवलपर प्रीव्यू कुछ ही हफ्तों में आने वाला है, मतलब ये मार्च में उम्मीद करता हूँ कि मिल जाएगा, क्योंकि जनरली इससे पहले जो भी एंड्रॉइड पाई आया था उसका भी डेवलपर प्रीव्यू हमें मार्च के आसपास ही मिल गया था। और रिसेंटली अभी एक दो हफ्ते पहले एक जेनरिक सिस्टम इमेज भी इसकी लीक हो गई थी, जैसे कई सारे लोगों ने xda developer में, अगर आपने xda developer visit करते हैं अगर आप, तो आपने पढ़ा होगा कि वहां पर लोगों ने उसे फ्लैश किया था अपने फोन में और ट्राई करके एक्सपीरियंस करके कुछ पोस्ट्स आए थे xda के ऊपर कि क्या features उन्हें इस पर्टिकुलर रोम के अंदर मिल रहे थे जो लीक हुई थी। तो आज इसी पे बेस्ड कई एक छोटा सा डिस्कशन रखने वाला हूं मैं। उस पूरे वीडियो को मैंने कई सारे हिस्सों में डिवाइड कर दिया ताकि आपके लिए कन्वीनियंट रहे समझना कि आखिर कौन सा फीचर कौन सी जगह पे इम्प्रूव हुआ है। तो पहला है यूजर इंटरफेस में जो इम्प्रूवमेंट हुआ है, इसके बारे में मैं सबसे ज्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि अगर आपको पता हो तो आ, मतलब आ, मैं पर्सनली मुझे थीम बहुत पसंद है और पर्सनली क्योंकि मेरे पास नेक्सस सिक्स भी है और उसमें एक एमोलेड स्क्रीन है और मुझे डार्क थीम्स पसंद है क्योंकि एमोलेड में वो बैटरी भी सेव करती है, और दूसरा डार्क थीम्स मुझे लगता है कि आंखों के लिए थोड़ी सुकून भरी होती है, क्योंकि जनरली हम इंडोर लाइटिंग पे ही रहते हैं, हम आउटडोर लाइटिंग पे रहते नहीं। इंडोर लाइटिंग पे डार्क थीम मुझे थोड़ा कन्वीनियंट लगती है। तो Android Q के अंदर जो मेरा फेवरेट चेंज है यूआई में वो है कि आपको सिस्टम वाइड डार्क थीम मिलेगी। अगर आप इसको जानना चाहते हैं कि ये कैसा होगा तो कुछ कुछ आपका जो YouTube के अगर आप लेटेस्ट वर्जन यूज कर रहे हैं तो वहाँ पे डार्क डार्क थीम आप मैनुअली भी सिलेक्ट कर सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर जाके जनरल के अंदर आप डार्क थीम को एक्टिवेट कर सकते हैं। ऐसे ही गूगल के कई सारे एप्लीकेशंस में डार्क थीम अवेलेबल है, जैसे कि मैसेजेस के अंदर, गूगल फोन ऐप के अंदर, गूगल कॉन्टैक्ट्स के अंदर आप डार्क थीम मैनुअली इनेबल कर सकते हैं। तो Android Q में basically system wide dark theme roll out हो जाएगी। uh, उसे आप मैनुअली भी ट्रिगर कर सकते हैं कि आपने लाइट या डार्क कोई थीम सेलेक्ट कर लिया और फिर जितने भी एप्लीकेशंस हैं उनकी नेटिव डार्क थीम जो भी होगी वो एप्लीकेशंस पे अप्लाई हो जाएगी। आपको मैनुअली एक एक एप्लीकेशन में जाके चेंज नहीं करना होगा। और दूसरा एक तरीका है जो कि अभी गूगल अपने गूगल नेक्सस या पिक्सल एक्सपीरियंस लॉन्चर्स के साथ यूज कर रहा है, वो है कि आपके वॉलपेपर में अगर लाइट कलर ज़्यादा प्राइमरी है, ज़्यादा प्रधान है, तो पूरे सिस्टम वाइड थीम लाइट रहती है। और अगर notification basically native notification panel जो आपका जहाँ पे आपके क्विक टॉगल्स होते हैं वाईफाई वगैरह ऑन ऑफ करने के लिए जो नोटिफिकेशन शेड होता है वहाँ पे ये थीम कर रहा है अभी गूगल वॉलपेपर के कलर के बेसिस पे। दूसरा जो यूआई पे चेंज आया है वो आपको नए फॉन्ट्स मिलेंगे, नए आइकन शेप्स मिलेंगे और हो सकता है कि इस नई इटरेशन में Android Q में आप फॉन्ट्स खुद सेलेक्ट कर सके। मुझे पता है कि Android के कई सारे वेरिएशंस में, जैसे कि सैमसंग की यू आई हो गई या एम आई you आई हो गई, आप फॉन्ट मैनुअली चेंज कर सकते हैं, पर नेटिव Android में जो गूगल का वर्जन होता था उसमें नहीं कर सकते थे। तो Android Q में होपफुली गूगल ये इंट्रोड्यूस कर देगा। अगली चेंज जो हुई है वो है Vulkan A P I U I rendering के लिए इंप्लीमेंट किया गया यूजर इंटरफेस में। इससे फायदा आपको ये होने वाला है कि जो यूजर इंटरफेस यूजर इंटरफेस वो चीज होती है दोस्तों जो आप पूरे टाइम देखते हैं, जैसे सेटिंग, नोटिफिकेशन पैनल्स हो गया आपका, नीचे नेविगेशन बार वगैरह हो गए, ये सब यूजर इंटरफेस के एलिमेंट्स हैं जो एकदम basic underlying user experience underlying user experience को डिफाइन करते हैं। तो Vulkan A P I basically OpenGL का नेक्स्ट वर्जन है, जैसे कि DirectX है विंडोज में, DirectX eleven से DirectX twelve, वैसे ही Vulkan A P I है जो OpenGL का नेक्स्ट इटरेशन है। और नेक्स्ट इटरेशन है इसलिए इसमें बहुत सारे बैटरी और परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट आपको मिल सकते हैं। तो Vulkan A P I का यू आई रेंडरिंग में जो इम्प्लीमेंटेशन है वो देखना है कि अगर Q के साथ मिल जाता है आपको तो आपको बैटरी लाइफ में थोड़ा इंप्रूवमेंट मिल जाएगा, बैटरी लाइफ में थोड़ा इंप्रूवमेंट मिल जाएगा, आपका यूजर इंटरफेस जो है वो थोड़ा ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा, ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा। पाई के केस में तो एनिमेशंस बहुत ही अच्छे कर दिए गूगल ने, तो अगर परफॉर्मेंस इंप्रूव हो जाता है तो बहुत ही शानदार बात होगी। अगला है एक जो ओमिशन हो रहा है, एक जो चीज हटाई जा रही है वो है कि अगर आपने पाई का मेरा रिव्यू देखा होगा, वीडियो चैनल में अभी अवेलेबल है, आप जाके देख सकते हो, तो वहां पे रिसेंट ऐप्स का बटन नहीं था नेविगेशन बार में। तो वैसे ही जैसे नेविगेशन बार से रिसेंट ऐप का बटन हटा हटा दिया गया था पाई से, क्यू में बैक बटन को हटाने वाला है गूगल। आपको सिर्फ एक पिल मिलेगी जिससे आपको सारा काम लेना है जेस्चर से। आ, दूसरा सेक्शन है दोस्तों यूजेबिलिटी इंप्रूवमेंट। यूजेबिलिटी इंप्रूवमेंट में basically native screen recording introduce करने जा रहा है गूगल। कई सारे सॉफ्टवेयर जो कस्टम रोम्स है उनमें अवेलेबल है, जैसे कि लीनेज ओ एस के अंदर अवेलेबल है नेटिव स्क्रीन रिकॉर्डिंग, सैमसंग अपने गेम टूल्स के थ्रू स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑफर करता है। तो वैसे ही Android Q में आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग Android के अंदर ही मिल जाएगी, आपको कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। uh, अगला है नेटिव सपोर्ट और फेशियल रिकॉग्निशन हार्डवेयर और इम्प्रूव्ड फेशियल रिकॉग्निशन। तो आप जैसे कि आईफोन एक्स के साथ आईफोन एप्पल ने इंट्रोड्यूस कर दिया था फेस आईडी को, उसके बाद से ही नॉचेस का क्रेज बढ़ गया था Android के सीन में भी, और Android में भी कई सारे ओ ई एम्स ने, कई सारे मैन्युफैक्चरर्स ने अपना फेस आईडी वाला हार्डवेयर डाल के फोन को रिलीज करना शुरू कर दिया नॉचेस के साथ। पर Android में अभी तक कोई नेटिव सपोर्ट नहीं था face I D facial recognition का, सिर्फ कैमरा हार्डवेयर को यूज करके फेशियल रिकॉग्निशन किया जा रहा था। अभी डेडिकेटेड फेस आईडी जैसा हार्डवेयर अगर इंप्लीमेंट किया है किसी वेंडर ने तो Android Q में उसको नेटिव सपोर्ट मिलेगा, मतलब उसको अलग से कोई चेंजेस नहीं करने पड़ेंगे, Android Q उसको सपोर्ट करेगा advance facial I D face recognition को। तो सिक्योरिटी इंप्रूवमेंट भी है ये एक तरह से।
R C X R C S एक सर्विस है, रिच कम्युनिकेशन सर्विस। जैसे पहले शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस होती थी, उसके बाद ये उसका इटरेशन है आर सी एस, उसके बाद जो इम्प्रूव्ड वर्जन है वो आर सी एस है। गूगल बेसिकली ये आई मैसेजेस का कंपटीशन है। आई मैसेजेस अगर आप में से किसी ने भी एप्पल का फोन यूज किया है तो आई मैसेज एक आई मैसेजेस एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म है। जैसे आप व्हाट्सएप में रिच मीडिया शेयर कर सकते हैं, जैसे कि अपने म्यूजिक शेयर कर सकते हैं, वीडियोस शेयर कर सकते हैं, फाइल्स वगैरह एक्सचेंज कर सकते हैं, तो आई मैसेजेस के अंदर भी यही कर सकते हैं। और आर सी एस के साथ गूगल का जो विजन है, लॉन्ग टर्म विजन है, वो यही है कि एस एम एस से इवॉल्व करके वो जो मैसेजिंग एप्लीकेशन है गूगल का, उसके अंदर आर सी एस इंप्लीमेंट किया जाए, जो कि कैरियर सपोर्ट करते हैं। जैसे आपका कैरियर वोडाफोन आइडिया या एयरटेल वगैरह या जियो वगैरह एस एम एस सपोर्ट करते हैं अभी, तो वो फ्यूचर में आर सी एस सपोर्ट करना शुरू कर देंगे, जिसकी वजह से नेटिव जितने भी फोन्स हैं सब में ये सर्विस को पुश किया जा सकेगा। तो आर सी एस का सपोर्ट में इंप्रूवमेंट आने वाला है Android Q के अंदर। एक और चीज़ जो बहुत अच्छी आप लोगों को, मुझे बहुत अच्छी लगी पर्सनली, वो है स्क्रीन कॉन्टिन्यूटी का फीचर। अभी रिसेंटली मार्केट में फोल्डेबल फोन्स का बहुत ज़्यादा क्रेज सा आ गया था कि फोल्डिंग फोन्स होंगे, एक तरफ स्क्रीन होगी, फिर फोल्ड कर फोल्ड को ओपन करेंगे आप तो अंदर एक टैबलेट साइज का स्क्रीन होगा। तो Android Q में जहां तक हिंट दिख रहा है वो है स्क्रीन कॉन्टिन्यूटी का एक हिंट है कि आपके जो फ़ोन के एप्लीकेशन है वो मोबाइल फ़ोन मोबाइल के यू आई से, मोबाइल का जो भी इंटरफेस होता है, पोर्ट्रेट ऐसा वर्टिकल होता है, उससे ज़्यादा आसानी से टैबलेट के इंटरफेस में मूव कर सकेंगे। स्क्रीन कॉन्टिन्यूटी है ये। और दूसरी एक और चीज़ है, अगर आपने सैमसंग डेक्स का नाम सुना हो, सैमसंग डेक्स बेसिकली आपके फ़ोन से, अगर आपके फ़ोन से आप पूरा कंप्यूटर जैसा काम लेना चाहते हैं तो एक डेक्स यूटिलिटी, डेक्स एक डिवाइस होती है सैमसंग की, उसमें आप अपना सैमसंग का फ़ोन अटैच करेंगे, फिर उसमें चार पांच आउटपुट्स होते हैं, जैसे H D M I cable लगा के आप अपना डिस्प्ले कनेक्ट कर सकते हैं, माउस वगैरह को अपने यू एस बी से कनेक्ट कर सकते हैं। वैसा ही कुछ फीचर इसमें Android Q में भी दिख रहा है कि डेक्स जैसा एक्सटेंशन फ़ोन को अपने एक्सटेंड कर देना एक कंप्यूटर के फॉर्म में, उस तरह का भी एक फीचर इसमें आने वाला है। अब दोस्तों तीसरा सेक्शन है सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में क्या इंप्रूवमेंट्स हुए हैं। तो पहला जो इंप्रूवमेंट दिख रहा है यहाँ पे वो है जो क्लिपबोर्ड का एक्सेस है उसको बैकग्राउंड में रेस्ट्रिक्ट कर देना है। जैसे कि अगर आपने पहले कभी एक्सपीरियंस किया हो कि आप किसी एप्लीकेशन में कोई चीज़ कॉपी करते हैं और फिर कोई सर्टेन एप्लीकेशन को आ, आपको पॉपअप आ जाता है स्क्रीन पे कि ये चीज़ आपने कॉपी की, क्या आप इसे डाउनलोड करना चाहते हो या क्या इसे आप सेव करना चाहते हो, तो एक्चुअली वो जो भी एप्लीकेशन का पॉपअप आपके पास आया कॉपी करते ही, वो आपका जो क्लिपबोर्ड है जहाँ पे हर चीज़ कॉपी करने के बाद सेव होती है, उसको वो बैकग्राउंड पे एक्सेस कर रहे हैं। तो बैकग्राउंड में क्लिपबोर्ड का एक्सेस रेस्ट्रिक्ट हो जाने से आप जो भी चीज़ कॉपी कर रहे हैं वो कोई भी एप्लीकेशन जो बैकग्राउंड में है उसे एक्सेस नहीं कर पाएगा, वो आपके क्लिपबोर्ड में ही रहेगा। तो ये एक तरह से प्राइवेसी इंप्रूवमेंट है, सिक्योरिटी का इंप्रूवमेंट है। और अगला सिक्योरिटी इंप्रूवमेंट है warning user while installing applications made for older Android versions। मतलब कि आपके पुराने Android वर्जन को टारगेट करने वाले जो भी एप्लीकेशंस हैं उन्हें जब आप इंस्टॉल करेंगे तो आपको एक क्लियर वार्निंग मिलेगी कि ये एप्लीकेशन पुराने एंड्रॉयड वर्जन के लिए डिजाइंड है, इसे प्लीज या तो अपने डेवलपर को रिपोर्ट करिए कि इसका वर्जन अपडेट करें। इससे आपको ये पता रहेगा कि आप पुराने वर्जन को टारगेट करने वाले, पुराने एंड्रॉयड वर्जन को टारगेट करने वाले एप्लीकेशन को यूज कर रहे हैं, क्योंकि कई सारी सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटीज होती हैं, कई सारी ए पी आईज जो नए वर्जन के नए एंड्रॉयड वर्जन के साथ रिलीज होती हैं, उनके लिए अपने एप्लीकेशन को डेवलपर को अपडेट करना होता है। और इस तरह से डेवलपर एक तरह से मोटिवेट होंगे, वो अगर उनके ऐप को इस तरह से शेम किया जाएगा पब्लिकली कि आपका तो पुराने एंड्रॉयड वर्जन को सपोर्ट कर रहा है, अभी तक नया आपने रिवीजन अपलोड नहीं किया है गूगल प्ले स्टोर में, तो हो सकता है कि आपको एप्लीकेशन अपडेट्स भी टाइमली और जल्दी जल्दी मिलना शुरू हो जाए। जितने भी जितने भी फीचर इंप्रूवमेंट या सिक्योरिटी इंप्रूवमेंट आपको एप्लीकेशन के थ्रू मिल रहे हैं वो थोड़ा जल्दी मिलना शुरू हो जाएंगे। ये भी एक सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी इंप्रूवमेंट है। आपकी प्राइवेसी, जैसा मैंने आपको बताया था कि सॉफ्टवेयर अपडेट वाली वीडियो में कि परमिशंस का जितना भी केस था वो मार्शमेलो के साथ शुरू हुआ था। मार्शमेलो में, में गूगल ने आपको परमिशंस अलाउ या ग्रांट करने, अलाउ या डिनाई करने का राइट दे दिया था यूजर को। तो क्यू में वही परमिशंस को और फाइन ग्रेन किया जा रहा है कि आप कौन सी एप्लीकेशंस कौन सी परमिशन यूज कर सकते हैं और किस तरह से परमिशंस को यूज कर, कर सकते हैं। जैसे कि लोकेशन की परमिशन, जब एप्लीकेशन आप यूज कर रहे हैं उसी वक्त लोकेशन एक्सेस कर पाए, जब आपने यूज करना बंद कर दिया तब वो लोकेशन यूज ना कर पाए। इस तरह की फाइन ग्रेन्ड परमिशंस जो है उनका कंट्रोल यूजर को दिया जा रहा है इसमें। और बैकग्राउंड लोकेशन एक्सेस वापस आ रहा है एंड्रॉइड पाई के केस में। एंड्रॉइड पाई में गूगल ने बैकग्राउंड एक्सेस को बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्ट कर दिया था, तो क्यू में बैकग्राउंड लोकेशन परमिशन को वापस से रिस्टोर किया जा रहा है। बैकग्राउंड में एप्लीकेशंस लोकेशन को एक्सेस कर सकेंगे आपकी। मिसलिनियस इंप्रूवमेंट्स हैं, जैसे कि आपका अभी रिसेंटली आपने अगर नोटिस किया हो तो पाई में यूनिकोड इलेवन सपोर्ट करने वाली इमोजीज, मतलब कुछ इमोजीज बढ़ गई थी, और एंड्रॉइड क्यू में इमोजीज के नंबर और बढ़ जाएंगे जो नेटिवली एंड्रॉइड सपोर्ट करता है। एक और चीज़ जो ऐड होने वाली है कि बहुत सारी डिवाइसेस को गूगल प्लान कर रहा है कि अर्ली एक्सेस दे दे अपने एंड्रॉइड क्यू नए सॉफ्टवेयर का, क्योंकि आपने सुना होगा कि एंड्रॉइड के केस में फैब्रिकेशन बहुत ज़्यादा फैब्रिकेटेड डिस्ट्रीब्यूशन का फ्रैगमेंटेड है बहुत ज़्यादा। मतलब कि हर एक, जैसे आईओएस के केस में क्या होता है कि ज़्यादातर devices latest latest iOS version पे चल रही होती है, सबको अपडेट्स पुश कर दी जाती हैं। एंड्रॉइड के केस में क्योंकि बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स इन्वॉल्व हैं, वो अपना अपना सॉफ्टवेयर खुद कस्टमाइज करके फिर अपडेट पुश करते हैं अपने कस्टमर्स को, तो इसलिए अपडेट्स को डिलीवर करने का तरीका बहुत स्लो हुआ है एंड्रॉइड में। कई सारी डिवाइसेज हैं जो अभी तक एंड्रॉइड फाइव में चल रही हैं, लॉलीपॉप में चल रही हैं, कई सारी ऐसी हैं जो मार्शमेलो में चल रही हैं, कुछ नूगट में चल रही हैं सेवन में, कुछ चल रही हैं अपना नाइन पाई में, कुछ चल रही हैं ओरियो में एट में। तो आ, ऐसे इसका जो फ्रैगमेंटेशन है बहुत ज़्यादा है कि अलग अलग एंड्रॉइड वर्जन लोग यूज़ कर रहे हैं। तो गूगल इससे पुश करने की कोशिश कर रहा था एंड्रॉइड पाई के टाइम से ही, कि जब उन्होंने ट्रैवल सपोर्ट शुरू किया था। ट्रैवल एक टेक्निक है जो मैं आपको फ्यूचर वीडियो में आपको बता दूंगा, आप ज़रूर मैं बनाऊंगा इसका एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा मैं ट्रैवल का। तो गूगल इस बार जी एस I release करने वाला है जेनरिक सिस्टम इमेज कहते हैं इसे। जी एस आई आप किसी भी फोन में फ्लैश कर सकते हैं। बेसिकली जो कॉन्सेप्ट है, थ्योरेटिकली आप जी एस आई को किसी भी फोन में फ्लैश कर सकते हैं जो कंपेटेबल हो जी एस आई से। अब जी एस आई को एक्चुअल रिलीज से पहले इश्यू कर दिया जाएगा ताकि लोग अपनी जो अपडेट डिलीवरी का प्रोसेसर है, प्रोसीजर है वो थोड़ा कायदे से कर लें और आपको टाइमली अपडेट्स मिल जाएं। जो चीज़ें रिमूव की जा रही हैं वो है एंड्रॉयड बीम। अगर आपने कभी यूज़ किया हो, एन एफ सी, जो आपके फ़ोन में एन एफ सी अगर है तो आप दोनों फ़ोन्स को करीब ला, दो फ़ोन्स को करीब लाते तो स्क्रीन पे जो भी चीज़ है वो आप शेयर कर सकते हैं अगले फ़ोन में ब्लूटूथ या वाईफाई डायरेक्ट के थ्रू। तो वो एंड्रॉयड बीम का जो ए पी आई है वो ड्रॉप करने वाला है गूगल, होपफुली शायद ड्रॉप कर देगा। पर मैं बीम पर्सनली मैं बीम बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ क्योंकि मेरे नेक्सस सिक्स पी से मैं बहुत सारी फाइल्स अपने जी सेवन में डालता हूँ जिससे मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ अभी, और जी सेवन से भी कभी कभी मैं अपने नेक्सस सिक्स पी में कुछ वीडियोस लेता हूँ, कुछ फाइल्स लेता हूँ, कुछ इमेजेस लेता हूँ। तो बीम मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि आप बीम यूज़ करते हैं कि नहीं करते हैं। डाउनग्रेडिंग ऑफ ऐप्स को इंट्रोड्यूस रिमूव करने जा रहा है गूगल, नहीं बेसिकली ये रिमूव नहीं हो रहा है एक्चुअली। डाउनग्रेडिंग ऑफ ऐप्स, इससे पहले अगर आपने अगर अभी आप एक बार कोई एप्लीकेशन अपडेट कर लेते हैं तो आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन होता है कि आप उसे अनइंस्टॉल करें और कोई ऑप्शन होता नहीं है आपके पास एक्चुअली, है ना। तो अब एंड्रॉइड क्यू में गूगल एक चीज़ इंट्रोड्यूस करने जा रहा है कि आपने अगर कोई एप्लीकेशन अपडेट कर दी तो आप उसके प्रीवियस वर्जन पे वापस जा सकते हो। जैसे कभी कभी कुछ होता है कि कुछ गड़बड़ से, कोई गलती से कोई एप्लीकेशन अपडेट आ गई और फिर उसमें कुछ गड़बड़ हो गई तो उसको रिवर्ट कर नहीं सकते आप, अनइंस्टॉल करोगे वापस इंस्टॉल करोगे तो आपको लेटेस्ट वर्जन मिल जाएगा जिसमें गड़बड़ थी। तो अब आप एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर सकते हो, रोल बैक कर सकते हो, पीछे जा सकते हो समय में। और एक और चीज़ है सिक्योर सिक्योरिंग एक्सटर्नल स्टोरेज। मतलब आपके जो एक्सटर्नल स्टोरेज है, अभी तक क्या होता था, आप स्टोरेज की परमिशन अगर अलाउ या डिनाई कर देते थे तो पूरा पूरा स्टोरेज पे राइट या रीड करने का एक्सेस एक एप्लीकेशन को मिल जाता था। अभी क्या होगा कि अगर कोई एप्लीकेशन जो सिर्फ वीडियोस पे काम करता है तो उसे सिर्फ वीडियोस का एक्सेस दिया जाएगा, इमेजेस में काम करता है तो सिर्फ इमेजेस का एक्सेस दिया जाएगा। इसका प्राइम एग्जांपल है कि आपका गैलरी एप्लीकेशन, आपका गैलरी एप्लीकेशन सिर्फ फोटोज और वीडियोस पे काम करता है, उसे म्यूजिक एक्सेस करने की जरूरत नहीं है जो भी आपके फोन में स्टोर्ड है। तो एंड्रॉइड क्यू क्या करेगा कि आपकी गैलरी एप्लीकेशंस को सिर्फ इमेजेस और वीडियो यूज करने की ही परमिशन देगा। तो दोस्तों मैंने जो अपनी रिसर्च की है उस वो जिन आर्टिकल्स से की है उनका वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में, उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक जरूर करिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करिए, चैनल को Subscribe करिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशंस टाइमली डिलीवर होते रहें। मैंने पास में जो भी वीडियोस का रेफरेंस इस वीडियो के अंदर दिया है उसको भी मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा और अपना सपोर्ट बनाए रखिए दोस्तों। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे कमेंट्स में बताइए कि मैं कमेंट्स कैसे, मैं अपने कंटेंट को इंप्रूव कैसे कर सकता हूँ या फ्यूचर में आप किस चीज के बारे में जानना चाहते हैं इस चैनल के अंदर। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much. आपका दिन शुभ हो।